हे एवरीवन, स्वागत है आपका स्टॉक एनालिसिस की एक और नई वीडियो में। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। स्टॉक एनालिसिस की डेली वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास रिलायंस। रिलायंस का हमने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम ओपन कर रखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं सपोर्ट एरिया पर अच्छा एक्युमुलेशन हो रहा है। एक अच्छी बुलिश कैंडल के बाद आज इसने एक डोजी फॉर्म की है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक सपोर्ट एरिया है 2355 से लेकर 2352.50 का, ऑलमोस्ट ढाई पॉइंट का ये इसका सपोर्ट एरिया है। कल ये फ्लैट खुलता है और यहाँ पे एक अच्छी बुलिश कैंडल सेटल करता है और अपने रेजिस्टेंस एरिया 2360 को ब्रेक करता है एक अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल से। तो हम 2360 पे एक बाइंग की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं for a target of 2380 with the SL of 10 point. In case अगर इसने 2360 के लेवल को ब्रेक नहीं किया और अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक कर दिया तो हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे, या कल ये गैप डाउन खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। दूसरा स्टॉक है हमारे पास टाटा कंज्यूमर। टाटा कंज्यूमर का भी हमने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम ओपन कर रखा है। ये हमारे पास सेलिंग के लिए आया है। Almost one two three four five five days से एक सिमिलर रेंज में ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक सपोर्ट एरिया है 721.50 से लेकर 720.80 का। कल अगर ये फ्लैट खुलता है और अपने सपोर्ट एरिया को एक अच्छी बेरिश कैंडल से, स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल से ब्रेक करता है तो हम यहाँ पे एक सेल की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं 720.80 के लेवल के नीचे for a target of 710 with the SL of three to four point. In case अगर इसने अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक नहीं किया और यहाँ से ऊपर चला गया तो हम इसे छोड़ देंगे, या कल ये गैप अप खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। तीसरा स्टॉक आया है हमारे पास M N M. M N M में हम न्यूट्रल रहेंगे। डेली टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हैं ये एक सिमिलर रेंज में ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसके एक बहुत ही अच्छा पैटर्न बना हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का पैटर्न है ये, और ये बिल्कुल अपने पैटर्न को बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। कल ये जिस भी साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है हम उसको उसी साइड ट्रेड करेंगे। इसमें हम 5 से 6 पॉइंट का एसएल रखेंगे और 10 से 12 पॉइंट का इसमें हम टारगेट रख सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें हम ऐसे टारगेट प्रोजेक्ट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक जितनी भी इसकी लेंथ है इसको हम ऊपर की साइड ऐसे प्रोजेक्ट करेंगे, ये देखिए। और इसका हमारा जो टारगेट आ रहा है वो आ रहा है समवेयर अराउंड 1427 के आसपास। आप ट्रेलिंग एसएल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप 0.5% का एसएल और 1% का टारगेट लेके इसको एग्जिट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you.